Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं Kurti ki stitching बताने जा रही हूँ। तो देखिए, ये जो मैं नेक बनाई हूँ बहुत ही फिनिशिंग के साथ बना है। इसको बनाने के लिए मैं पेपर पेस्टिंग ली हूँ। पेपर पेस्टिंग को मैं डबल में फोल्ड करके रखी हूँ और फोल्ड वाले साइड से ही जो नेक की कटिंग की थी और उसके बीच वाला जो कपड़ा निकला था उसी को रख करके मैं निशान लगा रही हूँ। आप चाहे तो मेजरमेंट करके भी आप निशान लगा सकते हैं, यानी कि कुर्ती पर जैसे आप मेजरमेंट करके निशान लगाए थे सेम उसी तरीके से पेपर पेस्टिंग पर भी निशान लगा सकते हैं। मैं उसी कपड़े को रख करके मैं निशान लगा ली हूँ। फिर बाहर के साइड से भी वन इंच की चौड़ाई में एक और निशान मैं लगा ली हूँ और दोनों निशानों पर कटिंग कर लेना है। तो कटिंग करने के बाद देखिए इस शेप में पेपर पेस्टिंग आपको दिखेगा। और इसको अब हम क्या करेंगे, एक अलग से कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर हम पेस्ट कर लेंगे। तो आयरन करके भी हम इसको चिपका सकते हैं। मैं यहाँ आयरन नहीं कर रही हूँ, मैं इसके ऊपर एक सिलाई लगा करके फिर दोनों को एक साथ मैं चिपका ले रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से पहले सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसको रखना है और उसके बाद से हम सिलाई लगाएंगे। तो अच्छे से पहले हम निशान लगा लेंगे और उसी निशान के अकॉर्डिंग हम पेपर पेस्टिंग को रखेंगे। और पेपर पेस्टिंग के सेंटर में एक मैं सिलाई लगा रही हूँ जिससे कि दोनों एक साथ फिक्स हो जाए, कपड़ा और पेपर पेस्टिंग दोनों। आप आयरन भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से सेंटर से सेंटर मिलाते हुए मैं पेपर पेस्टिंग को कपड़े के ऊपर मैं रख करके और मैं सिलाई लगा ली हूँ। सिलाई लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देना है। तो बाहर के साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए फिर कट करेंगे। जो हम हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे उसको हम फोल्ड करेंगे। तो कटिंग करने के बाद इसको मैं बीच सेंटर से फोल्ड करके और सेंटर में एक मैं निशान बना ली हूँ। उसके बाद से बाहर का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसमें छोटा छोटा कट लगा लेना है। कट लगाने के बाद उसको अब हम पेपर पेस्टिंग के ऊपर फोल्ड करेंगे और एकदम किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। हम कट इसीलिए लगाते हैं ताकि अच्छे से फोल्ड हो जाए। तो देखिए इस तरीके से फोल्ड करके और सिलाई लगाते जाना है। नीचे जो कॉर्नर वाला जो डिज़ाइन है उसको भी अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम फोल्ड कर लेंगे और फिर ऊपर के साइड तक हम फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको कुर्ती में अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब हम इसको कुर्ती के ऊपर रखेंगे। तो कुर्ती का जो फ्रंट पार्ट है उसको हम सीधा करके रखेंगे और उसके ऊपर हम इस तरीके से सेंटर से सेंटर मिलाते हुए रखेंगे। तो देखिए हाफ इंच कपड़ा अंदर की साइड से भी हम एक्स्ट्रा लेंगे, बाकी जो अंदर वाला कपड़ा है उसको कटिंग करके निकाल देंगे। जितना सिलाई में जाएगा उतना कपड़ा छोड़ते हुए हम बाकी कपड़े को कट करके निकाल देंगे, जैसे मैं कट कर रही हूँ। तो इस तरीके से कट करने के बाद अब हम इसको नेक के ऊपर रखेंगे। कुर्ती को हम सीधा रखेंगे और सीधा वाले साइड की तरफ हम नेक के पट्टी को रखेंगे। और देखिए अच्छे से फिनिशिंग के साथ दोनों कपड़ों को बराबर में मिलाते हुए फिर हम सिलाई लगाएंगे, यानी कि जो नेक वाला कपड़ा है वो और जो कुर्ती वाला कपड़ा है उसको दोनों को हम एक बराबर रखेंगे और अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम सिलाई लगाएंगे। कॉर्नर में भी हम अच्छे से सिलाई लगाएंगे। यहाँ सुई को नीचे की साइड कर देंगे और फिर कपड़े को हम उठाएंगे और इस तरीके से घुमाते हुए फिर हम ऊपर के साइड तक हम सिलाई लगा लेंगे। तो डिज़ाइन के अकॉर्डिंग अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको उल्टा वाले साइड पलट लेंगे। तो पलटने से पहले हम पूरे नेक में छोटा छोटा कट लगाएंगे। कट लगाने से बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये नेक पलट जाता है। तो इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पूरे नेक में मैं कट लगा ली हूँ। अब हम इसको इस तरीके से नाखून से दबाते हुए हम पहले प्रेस कर लेंगे, उसके बाद हम इसको उल्टा वाले साइड पलट करके और फिर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ मैं पलट रही हूँ। कट लगाने से बहुत ही अच्छे से पलट जाता है ये। तो इस तरीके से पलट करके जब हम सिलाई लगाएंगे तो सिलाई एकदम किनारे किनारे हम फिनिशिंग के साथ लगाएंगे और जब नीचे तक हम सिलाई लाएंगे तो सुई को अंदर के साइड कर देंगे और फिर कपड़े को उठाते हुए फिर जो दूसरे साइड का नेक है उधर भी हम एकदम किनारे किनारे सिलाई लगा करके इसको फिनिश कर लेंगे। तो यहाँ मैं नेक तैयार कर ली हूँ। देखिए इसमें छोटे छोटे स्टोन है तो उसको निकाल करके फिर मैं सिलाई लगा रही हूँ ताकि सुई टूटे नहीं। तो यहाँ मैं नेक मैं तैयार कर ली हूँ। अब उल्टा वाले साइड से हम नीचे के साइड तुरपाई कर लेंगे। इसमें वर्क है, इसमें अगर हम सिलाई भी लगाएंगे तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन छोटी छोटी इसमें स्टोन है इसलिए मैं सिलाई नहीं लगा रही हूँ। यहाँ मैं तुरपाई कर लूँगी। अब हम इसके ऊपर बैक पार्ट को रखेंगे और शोल्डर को अटैच करेंगे, यानी कि दोनों साइड के शोल्डर पर हम सिलाई लगाएंगे। तो फिनिशिंग के साथ शोल्डर कैसे अटैच करते हैं देखिए, जो मैं फ्रंट नेक में तैयार की हूँ उसमें जो टॉप स्टिच मैं की थी, यानी कि जो बाद में मैं सिलाई लगाई हूँ, उस सिलाई को थोड़ा सा खोल लेना है। ऊपर के साइड से लगभग हाफ इंच खोलना है दोनों साइड से। तो देखिए इस तरीके से मैं दोनों साइड से मैं थोड़ा थोड़ा सिलाई मैं खोल ले रही हूँ। खोलने के बाद जो नेक पट्टी है उसको हम बाहर के साइड निकाल लेंगे और जो बैक पार्ट का नेक है उसको हम उसी तरीके से रहने देंगे। सिर्फ एक साइड का कोई नेक खोल लेना है और इस तरीके से बाहर के साइड की तरफ निकालते हुए हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ सिलाई लगाने के बाद देखिए अब हम क्या करेंगे, उस पट्टी को बैक पार्ट के ऊपर हम फोल्ड कर लेंगे और फिर उसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से जब हम सिलाई लगाते हैं तो इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। देखिए यहाँ मैं सिलाई लगा ली हूँ। सिलाई लगाने के बाद इसको पलटने के बाद देखिए फिनिशिंग इसकी बहुत अच्छी आई है। किनारे से बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि यहाँ शोल्डर अटैच हुआ है। तो सेम इसी तरीके से दूसरे साइड का भी हम शोल्डर तैयार करेंगे। फ्रंट पार्ट का जो नेक पट्टी था उसको मैं बाहर के साइड निकाल ली हूँ और एक सिलाई लगाने के बाद फिर पट्टी को बैक पार्ट का जो नेक है उसके ऊपर फोल्ड करके फिर मैं सिलाई लगाई हूँ और उसके बाद से देखिए इसको पलट करके सीधा कर लेना है। तो यहाँ मैं दोनों साइड के शोल्डर को मैं अटैच कर ली हूँ। अब इसमें मैं स्लीव्स को अटैच करूँगी, उसके बाद मैं फिटिंग का सिलाई लगाऊंगी। इस तरीके से जब हम फिटिंग का सिलाई लगाते हैं तो अगर बाद में कभी खोलना भी पड़े फिटिंग वाला सिलाई, यानी कि लूज या टाइट करना पड़े तो बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो इसीलिए सबसे पहले मैं स्लीव्स को अटैच कर ले रही हूँ, उसके बाद से दोनों के फिटिंग का सिलाई मैं एक साथ लगाऊंगी, यानी कि स्लीव्स का भी और कुर्ती का भी। तो देखिए यहाँ मैं स्लीव्स के सामने वाला सिलाई मैं लगा ली हूँ। अब इसको कुर्ती में अटैच कर लेना है। तो सबसे पहले हम सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसको रखेंगे, यानी कि शोल्डर के पास से मैं यहाँ स्लीव्स अटैच कर रही हूँ। तो जो इसमें शेप की कटिंग की गई रहती है स्लीव्स में, उसको हम फ्रंट पार्ट के साइड रखेंगे और फिर हम इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। पहले हम एक साइड का सिलाई लगा लेंगे और फिर नीचे से हम इस सिलाई को डबल करते हुए शोल्डर के पास तक लाएंगे और फिर वहाँ से दूसरे साइड का हम सिलाई लगाएंगे। अब हम यहाँ से दूसरे साइड का सिलाई लगा लेंगे और ये सिलाई भी जब नीचे तक कर लेना है तो फिर वहाँ से हम शोल्डर के पास तक, यानी कि सिलाई को डबल करते हुए शोल्डर के पास तक लेकर आएंगे। देखिए ऐसे ऐसे डबल सिलाई भी हो गया और अच्छे से स्लीव्स अटैच भी हो गया इसमें। तो इसी तरीके से दोनों साइड का हम स्लीव्स अटैच कर लेंगे। स्लीव्स अटैच करने के बाद अब हम इसमें फिटिंग का सिलाई लगाएंगे। तो देखिए अपने स्लीव्स के अकॉर्डिंग यहाँ हम फिटिंग का पहले निशान लगा लेंगे। यहाँ मैं सिक्स इंच पर मैं निशान लगा ले रही हूँ। फिर चेस्ट का चौथा भाग लेना है और सेंटर से हम इंची टिप को रखेंगे इस तरीके से और यहाँ हम चेस्ट का चौथा भाग लेंगे और फिर हम निशान लगाएंगे। फिर कमर का चौथा भाग लेंगे और एक निशान हम कमर के पास लगा लेंगे। उसके बाद से जहाँ से हम कुर्ती को ओपन रखेंगे एक निशान वहाँ लगाना है। तो ये वाला निशान हम हिप के अकॉर्डिंग लेते हैं, यानी कि हिप का चौथा भाग लेंगे और निशान लगा लेंगे। नीचे वाला जो निशान मैं लगाई हूँ, यानी कि जहाँ से ओपन रखना है वहाँ वन इंच के लगभग हम सीधा सिलाई लगाते हैं। तो देखिए इस निशान को अब मिला लेना है और निशान मिलाने के बाद निशान के ऊपर ही हम फिटिंग वाला सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ ऊपर से मैं सिलाई लगाते हुए नीचे तक आ रही हूँ। नीचे वन इंच के लगभग मैं सीधा सिलाई लगाऊंगी, यानी कि यहाँ से कुर्ती हम ओपन रखेंगे तो जब हम साइड का चौक बनाएंगे उसके लिए सीधा सिलाई लगाना पड़ता है। उसके बाद से नीचे से मैं फिर से सिलाई को मैं डबल कर ली हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैं सिलाई लगा ली हूँ, सिलाई को मैं डबल भी कर ली हूँ। अब नीचे से कपड़े को दो बार फोल्ड करना है, हाफ हाफ इंच हम दो बार फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद से हम एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे फिनिशिंग के साथ। जो ओपन वाला साइड है उधर के साइड हम किनारे किनारे सिलाई लगाते हैं, फोल्ड वाले साइड की तरफ सिलाई नहीं लगाना है। तो देखिए इस तरीके से मैं कपड़े को फोल्ड करते हुए मैं सिलाई लगा ले रही हूँ और जहाँ से ओपन रखना है वहाँ हम अच्छे से पहले फिनिशिंग के साथ फोल्ड कर लेंगे। दोनों साइड का पहले हम फोल्ड करके इस तरीके से एक बराबर हम रख लेंगे। उसके बाद हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए सिलाई लगाते हुए हम थोड़ा सा ऊपर तक लाएंगे और फिर सुई को अंदर के साइड करेंगे, फिर कपड़े को उठाते हुए और फिर दूसरे साइड सीधा हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद से फिर हम सुई को अंदर के साइड करेंगे और कपड़े को उठाते हुए फिर ये सिलाई हम नीचे तक कर लेंगे, यानी कि जो दूसरा वाला पार्ट है उस कपड़े को हम डबल में फोल्ड करते हुए सिलाई हम नीचे तक लगा लेंगे। तो इस तरीके से सिलाई लगाने से देखिए चाक की फिनिशिंग बहुत अच्छी आई है। तो सेम इसी तरीके से दूसरे साइड का भी सिलाई लगा करके कुर्ती को कंप्लीट कर लेना है। यहाँ मैं दोनों साइड का मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब ये कुर्ती कंप्लीट हो गया है, यानी कि इसकी स्टिचिंग कंप्लीट हो गई है। इसकी नेक की भी फिनिशिंग बहुत अच्छी आई है।
और दोनों साइड का जो मैं चाक बनाई हूँ उसकी भी फिनिशिंग बहुत अच्छी आई है। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.